अरे यार मुझे आने वाले स्कूल के प्रोग्राम में बच्चों को मंच पर बुलाने की जिमेदारी दी गई है कैसे बोलूँ मुझे तो पता ही नहीं है कि कैसे बच्चों को इस्टेज़ पर भासन देने के लिए बुलाते हैं या फिर इस टेज़ में जो प्रोग्राम है कोई भी प्रोग्राम है उसको शुरू फिर कैसे क्या जाता है वो चीज़ आपको इस वीडियो में सिखाएंगे तो टेंसन मत लिजाना तो आईए चलते हैं ही स्टार्ट करते हैं और अच्छे दे कैसे समझते हैं कि कोई भी प्रोग्राम है हो चाहे वो 15 अगस का हो या 26 जनौरी का हो या अनौल फंशन हो तो उसमें हम बच्चों को कैसे बुलाएंगे और प्रोग्राम का सुरुआत या प्रोग्राम का जो इस्टार्ट है वो हम कैसे करेंगे आएए आसान भासा में सिकते हैं देखिए हमको सुरू करना कैसे यहाँ पर कहना है सुरू में सभागर में मौझूद सभी सम्मानित अतितियों को मेरा सलाम ठीक है मैं आप सबका अपना स्कूल का नाम यह लिजेगा जिसे इंडियन इंगलिस स्कूल फरक्या में पंदरा अगस्त महसो में सुवागत करता हूँ हमारे स्कूल के लिए या बहुत ही परतिश्टत अवसर है और जो सपना हमने देखा था वो अब पूरा हो रहा है आज यहां में अपने सामने आसाधारन और स्माट छात्रों और उनके माता पिता को देख रहा हूँ जो इस दिन शहर के कोने कोने से इस प्रोग्राम में शामिल हुए है ठीक है उसके बाद आपको कहना है कि आज की इस सुब आउसर पर हमारे इंडियन इंगलिस स्कूल के चात्र और चात्राओं के टाइलेंट और इस स्कूल में किस तरह की पढ़ाई होती है वो आपके सामने आएगा यहीं जो बच्चे भासां देंगे ना उसके दोर आएगा ठीक है तो ज्यादा समय को बरबाद ना करते हुए अब मैं प्रोग्राम को आगे बढ़ाना चाहता हूँ ठीक है इस परकार से जो है कि आप प्रोग्राम के स्टार्ट कर सकते हैं यह आपको शुरू में बोलना है इसके जगे में आप कुछ-कुछ सब्दों को चेंज भी कर सकते हैं लेकिन अगर आप इतना बात कहते हैं तो आपको काफी है ठीक है क्योंकि शौट में आपको बोलना है इने की लंबा चाड़ा आप सुरू में बोलना इस चार्ट कर देंगे तो फिर वो रॉंग हो जाता समझें बिलकुल शौट से आपको सुरू करना तो आधने जह उखताई भी ना और जो है कि उसे अच्छी तरह किसा समझ में आ जाए तो इसी तरह किसा शौट में आपको बोलना है तो ये तो है कि आप जो प्रोगराम को शूरू कर रहे हैं वो किस तरह के से सुरू करना है कि आप विर विला थे कि अवकंड पर में पहले एक रादी के इन साम लोगत करना कुर्स में का看 भी चलेगा मान यह किसे का जो है कि सबसे पहले स्वागत करना है वेलकम डान्स आपके पास में तो जो डान्स है गुरूप का वो नाम भी दिए आपर इस तरीके से आप इसको लिख करके भी वहां पर ले जा करके मंच पर रखके भी देख देखे बोल सकते हैं तो जैसे कोई एक वेलकम सौंग का डान्स है उसको आप इनवर्ट करना चाहते है तो यहाँ पर सिंपली कहिए नाउ आई गिव आ कॉल टू यहाँ पर नाम हो जाएगा सोरी दोस्तों यह के विडियल में होगा क्योंकि पूरपर नाउन है तो यहाँ पर गुलिस्ताज गुरूप टू कम इस परकार से आप गित का भी नाम लेजिएगा स्वागत गित इस तरीके से आप लोगों को बुला सकते हैं कि मैं अभी गुलिस्ताज के गुरूप को इनवर्ट करना चाहता हूँ उनके गुरूप के साथ में और दिखाएं उनके परफॉमेंस की कैसा है इस परकार से आप इसका बुला सकते हैं इंग्लिश में बुला सकते हैं अगर अगर आप इंग्लिश में बुलाते हैं तो क्या होता है कि वो चीज़ आपको ज्यादा अच्छा लगता है मतलब ज्यादा अच्छा लगता अगर हिंदी में अगर बुलाते हैं तो उतना अच्छा नहीं होता है समझें तो देखिए अभी मानिए कि फिर उसके बाद डांसिंग डांस गूरूप के बाद में अगर आप किसे को स्पीच के लिए बुलाते हैं तो वहाँ पर कह दीजेगा इस परकार से बुला सकते हैं या फिर उसके बाद कोई एक डांस है एक्शन सॉंग है तो उसमें भी कह सकते हैं कि आई वुड लाइक टू ब्रिंग सुकराना एंड शाहिन जो भी गूरूप में जो भी हैं वन इस्टेट टू डांस अबाट इंग्लिश मेडियम है ना इस परकार से आप कह सकते हैं देखिए दोस्तों अलग अलग अपना अपना इस्टाल होता है आप अपने अंदाज में कह सकते हैं इसको चेंज भी कर सकते हैं वो आपकी मरजी है वई तो इस परकार से लिख सकते हैं और भी आपको दिखाता हूँ जो बच्चों को बुलान और कंट्री के बारे में अगर बात करना चाहते हैं तो यहां पर कह सकते हैं Come to the stage Shabana and show everyone that you are no less than everyone इस परकार से बात कहके भी आप इसको invite कर सकते हैं या फिर फिर उसके बाद मानिये कि किसी को जो है कि dance के लिए भी एक group है उस group को भी dancing के लिए अगर बुलाना चाहते हैं तो दूसरे शब्दों में English के दूसरे शब्दों में आप कह सकते हैं I request to mass mass group to dance 13370 यह मानिकि यह song का नाम है 13370 इस परकार से आप जो है invert कर सकते हैं यह फिर उसके बाद में फिर किसी को अगर आप इस पीच के लिए बोलना चाहते हैं बुलाना चाहते हैं तो यह कह सकते हैं कि यह नाम ले लिजेगा जो भी लड़के हैं यह लड़के हैं आपके उसमें शाहिस्ता इस आलसो रेरिंग टू स्पीक इन फरेंट अफ यू तो पिलीज वेलकम शाहिस्ता परवीन इस परकार से जो है कि उनका नाम ले करके आप उन्हें बुला सकते हैं उसके बाद मानिए कि कोई एक डरामा है आपके असमें जिसे मैंने यहां पर लिखा है सांस बहु का डरामा सास और बहु के बीच तो उसी को एक डरामा के रूप में हमारे इंडियन इंग्लिस स्कूल के बच्चों दिखाएंगे सोलेश चसी इस परकास जो एक आप उन्हें बुला सकते हैं मानिए कि उसके बाद में कोई एक और स्पीच है आपके बास में तो हमें स्क्रोल कर लेता हूँ जी इस परकार से मानिए कि कोई उसका अदमें कोई एक है जो इस पीच कहना चाहती है तो इसका नाम लेजे सिंपल एस है इस परकार से उसका नाम लेके भी आप बुला सकते हैं अलग लग लग श्टायल है दोस्तों इस से यह नहीं कि ऐसा ही बुलना है आप इसको चेंज भी कर सकते हैं अपनी मर्जी से कुछ बढ़ा भी इस सकते हैं घटा भी सकते हैं सिर्फ मैं आप लोग एशारा कर रहा हूँ कि किस परकार से बोला जाता है तेरी जोल प्या मानि मानि कि दो लड़का है उसमें डांस कर रहे होंगे तो इसको कैसे बुलाना है तो कहना है कि जो किस BOYD का नाम ले ले रहे है जो गुरूप का ju समय होता है तो इस परकार से आप इसको शब्द का पर्योग करके आप इसको बुला सकते हैं फिर अगर शारी भी आप कहना चाहते हैं तो शारी भी कह सकते हैं जिसे कोई लगाओ, कोई नफरत, कोई महबत पे मरता है यह गुरूप है उन दिवानों का, यह हर बंदा हिंदुस्तान पर मरता है देखे, सबसे बेश्ट नियम होता है कि मैं यह आप शारी नहीं लिखा हूँ आप उसको एट कर लिजएगा, नेट में बहुत ज़्यादा आपको हर जगह आपको मिलेगा वो चीज़ डालोडिंग करके आप उसमें शारी भी इस्तिमाल को, जैसे किसी को भी आपको बुलाना है तो सिंपल इसमें थोड़ा सा शारी का भी परियोग कर दिजएगा, थोड़ा बोल दिजएगा, तो थोड़ा अच्छा लेगा तो आईए और भी देख लेते हैं उसके बाद मानिय की जो है कोई एक गुरूप है, आपके बास में जो प्रियंसिपल के बारे में कुछ कहना चाहते हैं तो उस परकार साप उसके इनवैट कर सकते हैं आई इनवैट महराज आलम फ्रॉम किलास्थर तो स्पीक अबाउट हमारे पराचारिये, इस परकार से हमारे आवर प्रियंसिपल यहां पर लिख सकते हैं इस परकार से जो है कि आप उन्हें इनवैट कर सकते हैं या फिर कोई एक और डांस है बच्चे का जैसे मुझे दुश्मन के बच्चों को इस परकार से कोई बच्चे हैं जो डांस करना चाहते हैं इस पर जो है इस म्यूजिक पर तो आप उन्हें ऐसे कहिए कि इस परकार से आप इनवैट कर सकते हैं या फिर कि मानिये कि कोई है जो सिश्टर बहन के बारे में कुछ स्पीच करना चाहते हैं तो कहिए इन रियलिटी दा पावर उफ सिश्टर टू मच टू परूफ दिस जैनब परवीन इस कमिंग नहीं वास्तों में जो है लड़की की जो है बहन की जो ताकत है बहुत हुए ज्यादा है और इसी को परूफ करने के लिए जैनब परवीन जो है जो एमडी सुल्तान के बच्च आज है संडे ऐसा करके अगर कोई किसी बच्चे का गुरूफ है उसको कह सकते हैं कि आफ्टर देस आई रिक्वेश्ट टू डांस वन म्यूजिक आज है संडे शौट में देखिए इसको लॉंग करना चाहे ना जितना लॉंग किजिक उतना होगा लेकिन आप इसको शौट है नहीं कि सबको आपको याद करना पड़ेगा जरूर नहीं है ठीक है इस परकार के माने कोई डॉक्टर राजिंद परसाद के बारे में कहना चाहते हैं तो ऐसा कि एक्स्पलेंड हाव इंपॉर्टेंड डॉक्टर राजिंद परसाद इन इंडिया है ना I want to invite रुफिना when to come on the stage इस परकार से कह सकते हैं तो आइए और भी दिखा रहे हैं आपको मैं बता रहा हूं कैसे कैसे आप लोगों को बोलना यह सिर्फ में आप लोगों को दिखाने के लिए ही मैं नोट करके रखा हूं ताकि आप लोग जो है प्रोब्लम में ना रहें आप लोग समझ सके हैं अची तरह किसे कैसे किया जाता है तो मानिए कोई एक ग्रूप है आपको जैसे तेरी मिटी का भी है इस पर कासे जो है ग्रूप है जो डांस के लिए हैं तो वहां पर सिंपली कह सकते हैं कि I give a voice to आशिक ग्रूप to come on stage with a dance तेरी मिटी आप इसको चेंज कर जिसका अगर अलग गुरूप का dance से उसमें आप इसको change कर सकते हैं या कोई लड़का शुप है जो अलग नाम कर इसको इसको इसमें change कर सकते है आप इसको ठींगे तो इस पर कासे आप कह सकते हैं इसमें देखिए दोस्तों बहुत सिंपल है बहुत आसामने थोड़ा ध्यान से समझे तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा आपको अगर helpful और थोड़ा अच्छा लगा है वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें साथ में बैल आइकन को भी दबा दें ताके जो भी में वीडियो बनाओ उस कुनेवर्शन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में और जरूर कॉमेंट करें कि वीडियो कैसा रहा ठीक है कॉमेंट जरूर करें तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, thank you.